देखिए, आर एस एस Bjp की सरकार है, एक बता दे कब संविधान में विश्वास कर रहा था, तिरंगा झंडा कब लगाया था नागपुर में, ये बता दे। वो तो संविधान को उस समय भी नहीं मान रहा था। किसान परेशान है, मजदूर परेशान है, दलित आदिवासी परेशान है, शिक्षक परेशान है, छात्र परेशान है। ये कॉन्फिडेंस का लेवल कहाँ से आ रहा है कि अब की बार चार सौ पार? पता है कि अब आपसे वोट लेना नहीं, मशीन से लेना है। काले अंग्रेज से लड़ रहे हैं। जब हमारी सुरक्षा सुनिश्चित नहीं है, हमारे बच्चों की सुरक्षा सुनिश्चित नहीं है, जब एक ही दिल्ली यूनिवर्सिटी में तीन तरह के कानून चल रहे हैं, आपने देखा कि नहीं देखा? चौदह से अठारह वर्ष के ग्रामीण बच्चे उसमें से तीन क्लास का मैथ्स नहीं सॉल्व कर सकते हैं। आज विश्व गुरु बनाने जा रहे हैं, इक्यासी करोड़ अब हो गया शायद अनाज दे रहे हैं, जहां गरीबी इतनी हो वो अपना ई वी एम मशीन हमारे टेक्निकल एक्सपर्ट्स को दे दें, है ना। आखिर अगर गुमराह आप हर वीडियो आप लगाइए तो ई वी एम के तरफ से आ जाता है वहाँ पे आपको कि सब ठीक ठाक है, नोटिस आ जाता है ना हर वीडियो पे। वो देने की क्या ज़रूरत पड़ रही है? आज मैंने आपको दिखाया ना कि जिस देश में चौदह से अठारह वर्ष के ग्रामीण बच्चे उसमें से तीन क्लास का मैथ्स नहीं सॉल्व कर सकते हैं, आज विश्व गुरु बनाने जा रहे हैं, इक्यासी करोड़ अब हो गया शायद अनाज दे रहे हैं, जहाँ गरीबी इतनी हो, जहाँ पे इलिटरेसी इतनी हो, बिलो पॉवर्टी लाइन इतने लोग हों, वहाँ पर मशीन, कोई भी दुनिया की कोई भी मशीन टैम्पर की जा सकती है। और कई बार लोगों ने ये दिखाया है एक्सपेरिमेंट करके। आखिर एक बताइए, ई वी एम से चुनाव कराने में चुनाव आयोग क्यों इंटरेस्टेड है, यही बता दें। क्या खर्चा कम हो रहा है, क्या टाइम कम लग रहा है, क्या हो रहा है इससे? क्या
टाइम कम लग रहा, कहाँ नहीं जा रहा, खर्चा भी कम हो रहा है इससे। देख
नहीं, कहाँ खर्चा कम हो रहा है, टाइम तो ज़्यादा लग रहा है। अब डेढ़ डेढ़ महीना पे रिजल्ट आ रहे हैं। अभी मध्य प्रदेश का चुनाव हुआ, आपने देखा नहीं कितने दिन पर रिजल्ट आया? कई चरण में चुनाव हो रहे हैं, है? लोकसभा के चुनाव में तो और ज़्यादा फेजेज में चुनाव होते हैं, सात सात फेज में होते हैं।
साथ साथ फेस में।
पहले तो हमने नहीं सुना कि बैलेट पेपर से चुनाव हो रहा था तो सात फेज में हो रहा है। जब यहाँ पे इतने हम पढ़े लिखे आदमी हैं भाई, हम भी उसको टैम्पर करके नहीं बता सकते हैं, क्योंकि उसका जो एक्सपर्ट है वही कर सकता है, मैनिपुलेट हो सकता है, टेम्पर्ड हो सकता है। अच्छा, उसमें फिर डार्क ग्लास लगाने की क्या ज़रूरत है वीवीपैट में? जब इतनी बार इससे बात हुई कि कम से कम पूरा वीवीपैट दीजिए कि पर्चा हमारे हाथ में आए, हम देख ले जिसको वोट दिए हैं वही है, तब हम डालेंगे बैलेट बॉक्स में। लग जाए गड़बड़ है तो हम फाड़ देंगे, इनवैलिड कर देंगे, वोट इनवैलिड कर देंगे।
सर आ, आप सुप्रीम कोर्ट जाने की बात कर रहे हैं बार बार, अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई बीच का रास्ता निकाला जाए तो उस पर आप सहमत होंगे?
अब बीच का क्या रास्ता है, ये इंपॉर्टेंट है ना।
हाँ, जैसे पहले वीवीपैट लगा दिया सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर से, देखिए सर।
पहले आप ऐसे वीवीपैट लगाया था, काउंटिंग कहाँ हुई? उन्नीस लाख मशीन गायब है, उस पर काहे काहे के लिए अभी तक चुप्पी है? इतने सारे इलेक्शन पिटीशन कोर्ट में पड़े हुए हैं, उस पर सुनवाई क्यों नहीं हुई? जब एक पत्रकार जो है, गोदी पत्रकार के लिए रात में बारह बजे अगर लग सकता है कोर्ट, तो ये डेमोक्रेसी ये रिस्क पे है, हाईजैक डेमोक्रेसी है। ई वी एम के खिलाफ लाखों लोग देश भर में आवाज उठा रहे हैं, हजारों संगठन काम कर रहे हैं। तो ई वी एम से ही कराने में दुनिया की कौन सी ऐसी डेमोक्रेसी है कि जहां पर ई वी एम से चुनाव हो रहा है, ये बता दें।
पर ये तो ये तो ये तो उथल पुथल आप लोगों ने मचाई है ना देश में ई वी एम को लेकर।
नहीं नहीं, जब गड़बड़ हो रहा है, जब चीटिंग हो रही है, तो एक इंटेलेक्चुअल का काम है कि अपने समय के जलते हुए प्रश्न पर अपनी आवाज़ बुलंद करे।
हाँ हम्म
ये हमारा काम है, एकेडमिशियन का, लॉयर का, प्रोफेशनल्स का ये जिम्मेदारी है कि इन ऐसे प्रश्नों पे आवाज़ बुलंद करे कि हमारा उठाया उन्होंने मशीन से क्यों, वाई, ये इसका जवाब पहले चुनाव आयोग दे।
हम्म पर चुनाव आयोग ये कह रहा है ना, आप कह रहे हैं हैकिंग होती है, तो हैकिंग के लिए तो कोई भी सहमत नहीं है ना।
कौन कैसे सहमत नहीं है?
हाँ
कुछ भी हो सकता है। मैं हिस्ट्री का टीचर हूँ, मैं कैसे बता, चुनाव आयोग कमिश्नर को हम बोले कि चलिए मर्सिडीज का, कार जो है हम इंजन खोल के उसको टाइट कर दीजिए, कर देंगे वो।
हाँ हम्म कह रहे हैं ना उसमें ब्लूटूथ नहीं है, वाईफाई नहीं है, नेट,
जो कंप्यूटर, अरे तब भी कुछ हो सकता, तब भी हो सकता है, तभी प्रोग्रामिंग में गड़बड़ हो सकता है, प्रोग्राम गड़बड़ हो सकता है।
मतलब प्रोग्राम में गड़बड़ हो रहा है, coding में,
E V M ई वी एम मशीन लूटा जा रहा है कि नहीं लूटा जा रहा है, चोरी हो रही है कि नहीं हो रही है?
इसके सबूत तो नहीं है ना सर।
अरे साहब वीडियो सब दिखता है इलेक्शन के इलेक्शन में, उत्तर प्रदेश के चुनाव में आपने देखा नहीं है?
हाँ
और मध्य प्रदेश में देखा नहीं? तो जब आदमी का दिमाग खराब हो जाए, आदमी जब बेईमान हो जाए, तो दुनिया का कोई भी चीज फुल प्रूफ नहीं हो सकता है।
आप क्या आप कह रहे हैं लूट लूट हो रही है वोट की।
इसलिए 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 कह रहा हूं, देखिए आर एस एस Bjp की सरकार है, एक बता दे कब संविधान में विश्वास कर रहा था, तिरंगा झंडा कब लगाया था नागपुर में, ये बता दे।
हाँ
वो तो संविधान को उस समय भी नहीं मान रहा था जब संविधान लागू हुआ था कि हमारा संविधान जो है मनुस्मृति है।
आप तो मान रहे हैं ना।
आप कहाँ संविधान, कौन कौन से प्रोविजन आपने लागू कर दिया, आपने देखे नहीं? संविधान में दस परसेंट रिजर्वेशन था लेकिन लागू हो गया। तो ये संविधान को किस्तों में जो है ना खत्म कर रहे हैं। और उनको पता है कि बैलेट पेपर से चुनाव अगर लड़ा जाएगा तो पचास साल तक ये कहीं सत्ता में नजर नहीं आएंगे। जहां Bjp Bjp में दावा कर रहा हूं, कितनी भी पार्टी खड़ी हो जाए वो जीत नहीं सकती है। हाँ? किसान परेशान है, मजदूर परेशान है, दलित आदिवासी परेशान है, शिक्षक परेशान है, छात्र परेशान परेशान है। वो सारे आंकड़े तो आ ही रहे हैं ना, सारे आंकड़े आ रहे हैं। कौन इनको वोट दे रहा है?
कहाँ पर है?
जो प्रसाद बांट रहे वो दे
और ये ये कॉन्फिडेंस का लेवल कहाँ से आ रहा है कि अब की बार चार सौ पार?
सर, आप कह रहे कौन वोट दे रहा है?
पता है कि अब आपसे वोट लेना नहीं, मशीन से लेना है। हाँ? मशीन से लेना है तो मशीन से सरकार बन रही है। इसीलिए इसीलिए जितनी जन विरोधी काम है ये सरकार कर रही है और इलेक्शन कमीशन एक तरह से पपेट बनी हुई है। इसलिए आपने देखा होगा पिछले कई वर्षों में कई जन आंदोलन हुए हैं। ये सरकार सिर्फ और सिर्फ जन आंदोलन से डरती है।
अच्छा, क्या लग रहा है सर, जिस तरह से ई वी एम के खिलाफ लगातार तमाम पार्टियों, तमाम लोग अलग अलग से लड़ रहे हैं, क्या सबको एक एक साथ होकर के एकजुट दिखा करके विरोध?
जाहिर है उस पर प्रयास जाहिर है। आपने देखा प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमने क्या कहा, जब हम लोग ने रोस्टर का आंदोलन चलाया था तो सुप्रीम कोर्ट से पास था, पार्लियामेंट से टर्न डाउन कराया गया अध्यादेश लाकर। क्या कहा था कि ये किसी एक व्यक्ति का कॉपीराइट नहीं है, एक का एक का संगठन का कॉपीराइट नहीं है, ये जन आंदोलन है। अपना अपना झंडा निकालो, अपना अपना डंडा निकालो, उसमें लिखो ई वी एम हटाओ देश बचाओ, ई वी एम हटाओ देश बचाओ। अपने अपने बैनर तले पूरे देश भर में डी एम को ज्ञापन दो, धरना करो, शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन करो, और जब भी नेशनल कोऑर्डिनेशन बने तो दिल्ली की तरफ भी कूच करो संवैधानिक तरीके से।
आपने कहा कि कौन वोट दे रहे हैं भाजपा को, जो प्रसाद, जिनको प्रसाद दिया जा रहा है वो वोट दे रहे हैं, जिनके लिए मंदिर बनाए जा रहे हैं वो वोट दे रहे हैं।
नहीं, वो तो अभी आपको समझा दिए, कभी कह रहा होगा कि किसान वोट दे रहा होगा, कभी कह रहा है कि पाँच किलो अनाज दिए वो वोट दे रहा होगा। तो ये आपस आपस में एक कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है।
जी।
फील्ड में हम लोग घूमते हैं ना, फील्ड में घूमते हैं, खिलाड़ी परेशान है, प्रोफेसर परेशान है, सब परेशान है, कौन दिया वोट? यहाँ मैं मध्य प्रदेश में चुनाव में था, Bjp वाले खुद ही कह रहे थे कि हार जाएंगे चुनाव, और रिजल्ट आया तो प्रचंड जीत हो गई। मैंने पिछले प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखाया था ना कि एक विधानसभा में जो है भाजपा का एक समर्थक कह रहा है कि सत्तानवे हज़ार वोट आएगा हमें और सतहत्तर हज़ार वोट आएगा, सतहत्तर हज़ार आएगा कांग्रेस वाले को। और ठीक जब रिजल्ट आया तो संतानवे हज़ार कुछ वोट Bjp को मिला और सतहत्तर हज़ार कुछ कुछ वोट जो है वो मिला कांग्रेस को। इसका क्या मतलब है? ई वी एम माई जो है, ई वी एम देवी रात में उसको सपने देने आई थी, हैं ई वी एम देवी। तो ये पूरा और पूरा लूट है, डकैती है, पूरी लोकशाही की डकैती है। इसका हर स्तर पर, इंटेलेक्चुअल लेवल पे, पॉलिटिकल लेवल पे, हर तरीके से विरोध होगा। धीरे धीरे तमाम तरह के संगठनों से बातचीत चल रही है, किसान संगठन भी आएंगे, तमाम मजदूर संगठन भी आएंगे। देखिए शुरुआत तो हो चुकी है और लाखों लाख अगर लोग फोन कर रहे हैं, परेशान है, इसका मतलब कहना है कि हम वोट ही नहीं दी, यहाँ से निकल कैसे गया फूल छाप में। अच्छा, ये सरकार को अगर आप चाहते हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, यही है ना डेमोक्रेसी का, फ्री एंड फेयर इलेक्शन, तो अगर लोग कह रहे हैं कि हम कागज में वोट देंगे, तो आप जबरदस्ती इलेक्ट्रॉनिक मशीन से क्यों डलवाना चाह रहे हैं?
जी।
अमेरिका में होता है, जर्मनी में होता है, इंग्लैंड में होता है, वहां तो टेक्नोलॉजिकल नहीं नहीं कहाँ जल्दबाजी के लिए हो रहा है?
नहीं तो उनका स्टेटमेंट आप नहीं सुने क्या? वो तो कह रहा है जल्दबाजी के लिए हो रहा है सर।
टाइम तो डेढ़ डेढ़ महीने लग रहे हैं, तुम कह रहे हो जल्दीबाजी के लिए होता है। पहले भी इलेक्शन होते थे कागज से, बैलेट पेपर से, दो दिन में इलेक्शन का रिजल्ट आ जाता था। एक स्कूल के कैंपस में लगता था, पूरा पंडाल बनता था और दो दिन में सारे वोट काउंट हो जाते थे। तो कहाँ हो रहा है अब? तो डेढ़ डेढ़ महीना और सात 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 फेजेस में हो रहे हैं जी।
कैंसिल भी तो बहुत होते थे वोट।
सर बूथ कैप्चरिंग भी तो होते थे।
अरे तो अभी ई वी एम कैप्चरिंग नहीं हो रहा है क्या? नहीं लूटा जा रहा है? अच्छा, बूथ कैप्चरिंग अगर है तो अब तो आपके पास हाई टेक टेक्नोलॉजी है ना, आप बूथ पे आप कैमरे क्यों नहीं लगा रहे हो? इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस क्यों नहीं कर रहे हो? इतने सोफिस्टिकेटेड सोफिस्टिकेटेड वेपन्स हैं और इतने फौज हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, साथ ही फेज में कराना था, जिस फेज में करा रहे हो वहाँ पैरामिलिट्री फोर्सेज फोर्सेज लगाओ, अब बूथ लुटेरे को सूट एंड साइड का ऑर्डर दो। ये क्यों नहीं कर रहे हो फिर? ये क्यों नहीं कर रहे हो?
तो सर ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस से हो जाएगी ई वी एम बैन?
अरे भाई, आप लोग साधन है, कम से कम आप ही लोग की वजह से तो करोड़ों लोग के पास बात पहुंच रही ना, हर जगह आवाज उठने लगी है। ये आपको क्यों नहीं लग रहा है? पहले देखिए, पॉलिटिकल पार्टीज को भी आह्वान कर रहे हैं ना कि आप आइए, इलेक्शन तो आपको लड़ना है, आपको तो नहीं लड़ना है ना हमें लड़ना है।
हम्म
तो पॉलिटिकल पार्टी जब धीरे धीरे जन जागरण होता है, राजनीतिक दल भी खुद आ जाता है, चुनाव तो उन्हीं को लड़ना है।
हम्म
जब चीटिंग से चुनाव जीतेगा ये तो
पर सरकार के निशाने पर आप लोग हैं, पॉलिटिकल पार्टी।
कोई बात नहीं। हर समय इंटेलेक्चुअल जो है ना, वो सरकार के, तानाशाह सरकार के निशाने पर हर समय पत्रकार होते हैं, बुद्धिजीवी होते हैं, इस तरह के लोग होते हैं जो अपने समय के जलते हुए सवालों पर जो है ना सवाल खड़े करते हैं, जलते हुए जो प्रश्न होते हैं, मुद्दे होते हैं, उस पर सवाल खड़े। अब सब हुआ हुआ कर रहा है तो हम भी हुआ हुआ करेंगे, नहीं कर सकते ना।
सर पाँच साल से लगातार आंदोलन है ई वी एम को लेकर, लेकिन सफलता क्यों नहीं मिल रही है?
अठारह सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक कितने साल लगे थे? नब्बे साल ना।
तो वो तो सर अंग्रेज थे ना।
नहीं नहीं एक मिनट, तो ये भी तो काले अंग्रेज से लड़ रहे हैं ना, काले अंग्रेज से लड़ रहे हैं। जब हमारी सुरक्षा सुनिश्चित नहीं है, हमारे बच्चों की सुरक्षा सुनिश्चित नहीं है, जब एक ही दिल्ली यूनिवर्सिटी में तीन तरह के कानून चल रहे हैं, आपने देखा कि नहीं देखा है? सविता रॉय पे चार्जशीटेड प्रिंसिपल है, वो क्रिमिनल है, वो अमेरिका घूम रही है, है? और हम हमें तो अगर लेक्चर, एकेडमिक लेक्चर देने जाना हो तो वहाँ पे वीजा नहीं मिलता है। तो आपको नहीं दिख रहा है? ये देश पूरा आर एस एस Bjp कभी संविधान में नहीं विश्वास करती थी, इसने इलेक्शन कमीशन को भी हाईजैक कर लिया है। और इलेक्शन कमीशन का तो काम है फेयर एंड फ्री इलेक्शन करवाना, है ना।
चलिए ठीक।
लेकिन सर इतना समय लगा तो दो हज़ार चौबीस के चुनाव तो निकल जाएंगे ना, अगर समय इतना ही लगता रहा।
अब देखिए, सब कोई, मैं ज्योतिष बाबा तो हूँ नहीं कि सब मैं अभी बता दूं, निकल जा।
हम्म तो दो हज़ार चौबीस के चुनाव पर इतना भरोसा नहीं है?
अरे हम लोग तो पांच साल से पांच साल से लड़ रहे हैं।
हाँ,
अब तो ये कर रहे हैं कि भाई डेमोक्रेसी में क्या, we the people, हम भारत के लोग, लोग अगर चाहेगा कि नहीं होगा ई वी एम से तो नहीं होगा।
नहीं, आपके साथी वकील तो कह रहे नहीं होने देंगे चुनाव, वो तो चैलेंज कर रहे हैं खुला।
ठीक है, देखते हैं ना। हाँ सही कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, जनता ऐसी जागेगी।
हाँ, तो आप क्यों नहीं सहमत है उनकी बात से?
नहीं, एकदम सहमत है, ये कैसे होगा?
आप तो कह रहे हैं मैं कोई ज्योतिष थोड़ा ही हूँ सर।
नहीं नहीं, ज्योतिष नहीं तो हर चीज का जवाब मैं थोड़ी तुरंत इंस्टेंट दे सकता हूँ।
लेकिन उतना कॉन्फिडेंस है दो हज़ार चौबीस से पहले बैन होगी?
कोशिश तो जारी है, तो कोशिश ही करेंगे ना।
हाँ।
ज्योतिष इसलिए कहा कि मैं कैसे कह सकता हूँ कि इतने तारीख को इत, इतने तारीख को इतने बजे बैन हो जाएगा, मैं थोड़ी कह सकता।
सुप्रीम कोर्ट तो जाने नहीं दिया जा रहा आपको सर, सुप्रीम कोर्ट तो जाने नहीं दिया जा रहा आपको, ई वी एम कब बैन होगा?
को, कोई बात नहीं, इसीलिए तो है कि भाई काले अंग्रेज से लड़ रहे हैं। यहाँ लिखने के आप पत्रकार लोग मारे जा रहे हैं कि नहीं?
हाँ हाँ,
कितने पत्रकार मारे गए? जो एक्टिविस्ट हैं सवाल उठा रहे हैं, मारे जा रहे हैं कि नहीं मारे जा रहे हैं? तो ये तानाशाही की सरकार है, इसे तो लड़ना ही पड़ेगा।
वो तो मारे जाते हैं हमेशा सर।
तब भी इतने सारे लोग बोल रहे हैं, डर नहीं रहे हैं, यही आपको कम लग रहा है क्या?